जय श्री कृष्णा दोस्तों B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, गणेश शक्ति चतुर्थी पर अगर हम कोई भी उपाय करते हैं, गणेश जी की कृपा से निर्विघ्न संपूर्ण हो जाते हैं। दोस्तों, पुत्र प्राप्ति के लिए या मनोवांछित संतान प्राप्ति के लिए अगर आप इस उपाय को करेंगे तो गणेश जी की कृपा से जिस संतान प्राप्ति में, पुत्र प्राप्ति में आपकी रुकावट आ रही है, वो रुकावट में जो विघ्न है, वो विघ्न दूर होंगे। दोस्तों, गणेश जी को विघ्नाशक एवं सभी गणों का अध्यक्ष कहा गया है, प्रथम पूजनीय है। गणेश जी की कृपा से आपके सारे कार्य सिद्ध हो जाएंगे। प्रत्येक गणेश चतुर्थी पर, संकष्टी चतुर्थी पर जो है ये उपाय जरूर करना चाहिए। दोस्तों, पुत्र प्राप्ति के लिए आपको चाहिए गणेश शक्ति चतुर्थी के दिन स्नान के बाद में प्रातः काल गणेश जी का पूजन करें और इस उपाय को जो है सायकाल के समय पर करें। सायकाल के समय जिसने व्रत रखा है वो भी सायकाल को करें और जिसने व्रत नहीं रखा है उसे भी गणेश शक्ति चतुर्थी का पूजन सायकाल को पुत्र प्राप्ति के लिए उपाय करना चाहिए। प्रातः काल तो आप सादा विधि से गणेश जी की पूजा कर लें। सायकाल के समय पर पूरब दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएं और बैठ करके आप एक थाली लें और इस थाली में गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। अगर आपके पास में गणेश जी की मूर्ति नहीं है तो गणेश जी की फोटो भी सामने रख सकते हैं। और एक सुपारी लें। अगर सुपारी उस समय आपके पास मौजूद नहीं है तो आप मिट्टी की छोटी सी डरी भी ले सकते हैं, नहीं सुपारी लें तो ज्यादा अच्छा है। उस पर मोली लपेटें और मोली लपेट करके थाली में स्वास्तिक चिन्ह बना करके थोड़ी सी चावल रख करके उसके ऊपर सुपारी को स्थापित कर दें। फिर आप एक कटोरी में जो है पंचामृत बनाएं। पंचामृत बना करके पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद, शक्कर ये मिलाकर के पंचामृत बना लें और 11 बार आपको जो है पंचामृत के छींटे जो हैं गणेश जी को देने हैं या उस सुपारी पर चढ़ाने हैं। गणेश जी की प्रतिमा धातु की है तो उसे 11 बार चम्मच ही चढ़ा दें। अगर फोटो है तो उसके छींटे लगा दें। ये लगा करके उसके बाद में शुद्ध जल से उसमें गंगा जल डाल करके 11 बार छींटे उसके लगाएं। लगा करके ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का उच्चारण करते रहें। उसके बाद आप पीला चंदन लें और पीला चंदन या आप सिंदूर का भी प्रयोग कर सकते हैं। गणेश जी को 11 बार टीका लगाना है और 11 बार टीका आप अनामिका उंगली से लगाएं।
अनामिका उंगली से टीका लगा करके फिर गणेश जी को ग्यारह अंकुर हरी घास के चढ़ाने हैं। उसके बाद आप चाहें तो पान का पत्ता हो, पान का पत्ता नहीं है तो पीपल का पत्ता लेकर के उसके ऊपर स्वास्तिक चिन्ह बना करके गणेश जी के सामने रखें और स्वास्तिक चिन्ह के ऊपर आप जो है, जो सुपारी रखी हुई है आपने, उस सुपारी को रख दें। सुपारी को रख करके थोड़ी सी चावल रखें, ध्यान रखें, जो भी चावल चढ़ाएं वो साबुत होने चाहिए, टूटे नहीं होने चाहिए। एक जनेऊ अर्पित करें और गणेश जी को हल्दी जो है, अगर हल्दी की ग्यारह गांठ है तो वो चढ़ा दें, अथवा घर की जो पिसी हल्दी है तो ग्यारह बार चुटकी लेकर के, ग्यारह बार थोड़ी थोड़ी चुटकी लेके गणेश जी को अर्पित करें। और गणेश जी के सामने जो है आप ओम गंग गणपते नमः या ओम गणेशाय नमः या ओम पार्वती नंदनाय नमः, इस मंत्र का जो है यथाशक्ति एक माला भी जाप कर सकते हैं। और गणेश जी से जो है पुत्र प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें और गणेश जी को लड्डू का भोग लगाएं। इस समय पर जैसे लड्डू प्राप्त नहीं होते, आपके पास लड्डू नहीं है, नहीं मिल पा रहे हैं, तो आप अपने घर में ही थोड़े से तिल और गुड़ मिलाकर के तिल कुटा बना करके भोग लगा सकते हैं, अथवा आप घर में चूरमा के लड्डू बना करके भी, रोटी का चूरमा बना के उसमें नमक का प्रयोग नहीं होना चाहिए, उसका भोग लगाएं। अगर गणेश शक्ति चतुर्थी का व्रत रखा है तो आप जो अर्घ देते हैं उस अर्घ में थोड़ा सा दूध डाल करके और तिल डाल करके और मीठा डाल के अर्घ दें। अगर आपके पास में उस समय पर तिल भी नहीं है तो दूध ही डाल सकते हैं। और जिन्होंने व्रत नहीं रखा वो सादा जल से ही भगवान श्री चंद्रमा को जो है अर्घ दें और गणेश जी का ध्यान करके दें। दोस्तों, इस प्रकार से गणेश शक्ति चतुर्थी पर ये उपाय करेंगे तो आपको निश्चित रूप से पुत्र संतान प्राप्ति में जो रुकावट आ रही है वो रुकावट दूर होंगी और पुत्र प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा। दोस्तों, ये हमने साधारण विधि घर में बताई है, इसे शक्ति चतुर्थी पर जरूर करें। और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।